हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से lakshya classes पर। और आज हम बात करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जिसका नाम है janganana 2011 और इससे जुड़े हुए कुछ प्रमुख तथ्यों पर हम लोग चर्चा करने वाले। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि भाई जो जनगणना है भारत में, इसकी शुरुआत कब हुई? तो भारत में जनगणना की शुरुआत 1872 में लॉर्ड मेयो के द्वारा की गई थी। भाई लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में की गई थी। इसके बाद अगर हम देखें तो नियमित जनगणना की शुरुआत 1881 में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में हुई। तो वहीं स्वतंत्र भारत में पहली जनगणना कब हुई थी? 1951 में हुई थी। उस समय भारत में जो आयुक्त नियुक्त किए गए थे आर ए गोपाला स्वामी, जिन्होंने पहली स्वतंत्र भारत की जनगणना को कंडक्ट करवाया था, संपन्न करवाया था। वहीं अगर बात करें विश्व में जनगणना की, तो पहली बार आधुनिक विश्व में सब सर्वप्रथम जनगणना हुई वह कब हुई थी? 1749 में स्वीडन में की गई थी। इसके साथ ही अगर दशकीय जनगणना की शुरुआत हम माने, दशकीय मतलब कि जो हर 10 साल पर जनगणना होती है, उसकी शुरुआत 1790 में अमेरिका के द्वारा की गई थी। वहीं अगर इंग्लैंड की हम बात करें बात करें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि 1801 में इसने जनगणना शुरू की थी। अगर हम इसी प्रकार से भारत में जनगणना के क्या संवैधानिक प्रावधान हैं, कौन सा संगठन इसको कंडक्ट कराता है, उसकी अगर हम बात करें तो भारत के संविधान का अनुच्छेद 246 के अनुसार जनगणना संघ सूची का विषय है। किसका है भाई? संघ सूची का विषय है। और सूचियां हम किस में देखते हैं भाई? सातवीं अनुसूची में देखते हैं। तो इसी प्रकार अगर हम देखें तो संविधान की सातवीं अनुसूची, संविधान की सातवीं अनुसूची के क्रम संख्या 69 पर अंकित है कि भाई आ, कौन करवाएगा इसका जनगणना, कौन करवाएगा? जनगणना जो है संघ करवाएगा, यानी केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है। और केंद्र सरकार की जिम्मेदारी में भी कौन सा मंत्रालय इसकी जिम्मेदारी उठाता है? तो केंद्रीय गृह मंत्रालय, केंद्रीय गृह मंत्रालय जनगणना से संबंधित कार्यों को संपन्न करता है। और इसके अधीन भी एक संगठन कार्य करता है जिसका नाम क्या है? भारत का महापंजीयन एवं जनगणना आयुक्त इसका नाम है। यानी कि जो सबसे उच्च अधिकारी होता है जनगणना के लिए नियुक्त, उसका नाम क्या होता है? भारत का पंजीयक एवं जनगणना आयुक्त। अगर हम यहीं पे बात कर लें भाई कि वर्तमान में भारत के महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त कौन है, तो डॉक्टर विवेक जोशी हैं। अभी वर्तमान की बात कर रहे हैं हम, 2022 चल रहा है, 2022 की बात कर रहे हैं। यहाँ तक कि जो 2021 की जनगणना है उसको संपन्न कराने का जो दायित्व सौंपा गया है वो किसको सौंपा गया है? डॉक्टर विवेक जोशी को सौंपा गया है। वहीं अगर हम बात करें तो 2011 की जो जनगणना हुई थी भाई, तो उसमें कौन थे आयुक्त, या हम कह सकते हैं भारत का महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त कौन थे? तो डॉक्टर सी चंद्रमौली थे, नाम ध्यान रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण पक्ष है। और इसके साथ ही ये बात भी ध्यान रखनी है कि 2011 की जनगणना में ही देश का पहला राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर यानी कि एनपीआर तैयार किया गया था। एनपीआर नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, ये होता क्या है, इस पर एक सेपरेट अलग पृथक वीडियो बनाएंगे, लेकिन फिलहाल इतना ध्यान रखना है कि भारत में निवास कर रहे लोगों का रजिस्टर है एनपीआर। चलिए आगे की ओर बात करते हैं कि 2011 की जनगणना जो थी वो कौन सी जनगणना थी भाई? पंद्रहवीं जनगणना थी। तो सीधी सी बात है 2021 वाली कौन सी होगी? सोलहवीं जनगणना होगी। 2021 वाली कौन सी जनगणना होगी? सोलहवीं जनगणना होगी। और वहीं अगर हम बात करें कि भाई 2011 की थीम क्या थी, तो थीम थी हमारी जनगणना हमारा भविष्य। और 2021 की क्या थीम है? जन भागीदारी से जन कल्याण। 2021 की थीम है भाई जन भागीदारी से जन कल्याण, इसकी थीम है। और 2011 का शुभंकर है कौन? कौन था 2011 का शुभंकर? प्रगणक शिक्षिका इसका शुभंकर था। 2021 के शुभंकर को अभी नाम नहीं दिया गया है, लेकिन शुभंकर लॉन्च कर दिया गया है। चलिए आगे की ओर बात करते हैं कि एक महाविभाजक वर्ष अक्सर पूछा जाता है, तो जनगणना के इतिहास में 1921, कौन सा भाई? 1921, अब से 100 साल पहले को महाविभाजक की संज्ञा दी जाती है। ऐसा क्यों कहा जाता है महाविभाजक? वो इसलिए कहा जाता है क्योंकि वर्ष 2000, वर्ष 1911 से 1921 के मध्य भारत की जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर माइनस में रही थी, यानी कि माइनस जीरो पॉइंट माइनस जीरो दशमलव एक तीन एक प्रतिशत थी, माइनस जीरो दशमलव तीन एक प्रतिशत रही थी, यानी कि ऋणात्मक पहुंच गई थी इस 10 साल में, यानी कि 1911 से 1921 के बीच में भारत की जनसंख्या बहुत तेजी के साथ गिरी थी। और वह दर कितनी थी भाई? माइनस जीरो दशमलव तीन एक प्रतिशत वह दर थी, ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट ये कहता है कि भाई भारत की जनसंख्या सर्वाधिक अगर हम देखें तो वार्षिक घातकीय वृद्धि दर, घातीय वृद्धि दर कब देखी जाती है, यानी कि सबसे ज़्यादा वृद्धि दर अगर हम भारत में देखें तो कब हम देखते हैं? हम देखते हैं 1961 से 71 का जो दशक रहा, यानी कि हम जनगणना 1971 की अगर हम देखें तो इसमें हमने देखा कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि दर हमें देखने को मिली थी। चलिए आगे की ओर बात करते हैं। तो जनगणना 2011 के जो प्रमुख तथ्य हैं उस पर अगर हम बात करें तो कुल जनसंख्या कितनी है भाई? एक अरब इक्कीस करोड़ आठ लाख चौवन हज़ार नौ सौ सतहत्तर, यानी कि इसे आप मोबाइल नंबर की तरह भी याद रख सकते हैं। देखिए बारह दस पचासी उनचास सतहत्तर, ये मोबाइल नंबर दस अंक हैं इसमें, और दस अंक आपके मोबाइल नंबर में भी होते हैं। जैसे आपका मोबाइल नंबर याद हो जाता है वैसे ये भी याद हो ही जाएगा, ऐसा मैं कामना करता हूँ। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, अगला पॉइंट देखते हैं। तो भारत में कुल पुरुषों की संख्या इक्यावन दशमलव चार सात प्रतिशत है, वहीं महिलाओं का प्रतिशत देखें तो अड़तालीस दशमलव पाँच तीन प्रतिशत है। भारत की कुल जनसंख्या विश्व की कुल जनसंख्या का सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है। और वहीं अगर हम देखें तो वार्षिक वृद्धि दर भारत की 2001 के मुकाबले घटी है, यानी कि 2001 में दो प्रतिशत हुआ करती थी, लेकिन आ, 2011 में घटकर कितनी हो गई, एक दशमलव छः चार प्रतिशत हो गई, यानी कहीं ना कहीं भारत की जनसंख्या में कमी आई, नियंत्रण किया गया। इसी के साथ ही दशकीय वृद्धि दर की बात करें, यानी कि एक वर्ष में जो वृद्धि हुई भारत की जनसंख्या, एक दशक में दस वर्षों में जो वृद्धि हुई वह कितनी हुई भाई, सत्रह दशमलव सात प्रतिशत हुई। वहीं अगर बात करें तो भाई नागालैंड भारत का एकमात्र ऐसा राज्य है जहां पर जनसंख्या वृद्धि नहीं हुई दस वर्षों में, बल्कि घटी, और कितनी घटी, माइनस जीरो दशमलव छः प्रतिशत, शून्य दशमलव छः प्रतिशत घटी थी। तो नागालैंड ध्यान रखना है, नागालैंड एकमात्र ऐसा राज्य रहा भारत का जो 2001 से 2011 के बीच में यहाँ पे जनसंख्या घट बढ़ी नहीं बल्कि घटी थी। वहीं अगर हम बात करें तो जनसंख्या जनघनत्व की अगर हम बात करें तो जनसंख्या जनघनत्व यानी कि प्रति वर्ग किलोमीटर में तीन सौ बयासी व्यक्ति भारत में निवास करते हैं। और महिलाओं का लिंगानुपात अगर हम भारत में औसत लिंगानुपात देखें तो भाई कितना निकल कर आता है, तो निकल कर आता है कि भाई 943 महिलाएं प्रति 1000 पुरुषों पर। तो इसी के साथ ही अगर आगे हम देखें तो शिशु लिंगानुपात में हम जीरो से छः वर्ष के जो बच्चे हैं, बालक बालिकाएं हैं, उनका लिंगानुपात देखते हैं तो 918 बालिकाओं पर एक नौ सौ अट्ठारह बालिकाएं एक हज़ार बालकों पर हमें यहाँ पर औसत दिखाई देता है। भारत की साक्षरता औसत दर तिहत्तर प्रतिशत है और पुरुष की अगर साक्षरता देखें तो पिछहत्तर दशमलव दो सात प्रतिशत, महिला साक्षरता दर चौंसठ दशमलव छः प्रतिशत है। तो वहीं संपूर्ण देश में अब तक का पूर्ण घोषित राज्य, शैक्षिक या शिक्षित पूर्ण घोषित राज्य कौन सा है भाई, केरल है, जहां पर साक्षरता दर कितनी है भाई, चौरानवे प्रतिशत है। आगे हम लोग राज्यवार गणना को देखेंगे तब समझ में और अच्छे से आएगा। यहीं पर अगर हम बात करें तो नगरीय जनसंख्या भारत में, यानी कि भारत की कितनी प्रतिशत जनसंख्या नगर में, शहरों में निवास करती है, तो इकतीस दशमलव दो प्रतिशत। वहीं ग्रामीण की अगर हम बात करें तो अड़सठ दशमलव आठ प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। अगर हम देख लें भाई राज्यवार सबसे ज़्यादा और सबसे कम, तो अगर जनसंख्या की दृष्टि से देखें तो भाई सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस राज्य में निवास करती है, तो उत्तर प्रदेश में। भारत की कुल जनसंख्या का सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत जनसंख्या कहाँ निवास करती है, तो ये उत्तर प्रदेश में। और सबसे कम जनसंख्या अगर भारत की कहीं निवास करती है तो सिक्किम राज्य में, यानी कि जीरो दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत। सर्वाधिक कहाँ है भाई, उत्तर प्रदेश में, और न्यूनतम कहाँ है जनसंख्या, सिक्किम राज्य में। और दशकीय वृद्धि दर की बात करें सर्वाधिक, तो भाई सबसे ज़्यादा दशकीय वृद्धि दर मेघालय में देखने को मिला सत्ताईस दशमलव नौ प्रतिशत, यानी कि 2001 से 2011 के मध्य सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या वृद्धि हुई वो मेघालय राज्य में हुई। और सबसे कम नागालैंड में, जैसा कि हम पीछे देख कर आ ही रहे हैं, माइनस जीरो छः प्रतिशत, यानी कि माइनस में जनसंख्या यहाँ गई, बढ़ी नहीं बल्कि घटी। जनसंख्या जनघनत्व की अगर हम बात करें तो बिहार में जनसंख्या जनघनत्व सर्वाधिक है, यानी कि 1106 व्यक्ति प्रति एक वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं बिहार में। वहीं अगर न्यूनतम जनघनत्व की बात करें हम तो भाई यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा अरुणाचल प्रदेश। यहाँ पर सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। कितने भाई? सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। वहीं लिंगानुपात की हम बात कर लें तो भाई सबसे ज़्यादा लिंगानुपात यानी किसमें, केरल में, यानी कि यहाँ पर एक हज़ार चौरासी महिलाएं एक हज़ार पुरुषों पर आ, हमें दिखाई देती हैं। यानी कि सबसे ज़्यादा जो महिलाएं निवास कर रही हैं वो किस राज्य में भाई? केरल राज्य में। और सबसे कम अगर हम महिलाओं का रेशियो देखें तो भाई हरियाणा में आठ सौ उनासी एक हज़ार पुरुषों पर। वहीं अगर हम साक्षरता दर की बात कर लें राज्यवार तो भाई सर्वाधिक शैक्षिक राज्य केरल राज्य है और सबसे न्यूनतम शैक्षिक राज्य अगर हम देखें तो बिहार इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत जनसंख्या यहाँ की जो है बिहार राज्य की वह शिक्षित है। इसके साथ ही केंद्र शासित प्रदेशों को भी देख लिया जाना चाहिए कि भाई जो केंद्र शासित प्रदेश है उसमें जनसंख्या की दृष्टि से राज्य कौन, केंद्र शासित प्रदेश कौन सा था, दिल्ली में सबसे ज़्यादा जनसंख्या निवास करती है। तो न्यूनतम जनसंख्या जो केंद्र शासित प्रदेश है वह lakshya द्वीप के पास है। वहीं दशकीय वृद्धि दर अगर हम देखें केंद्र शासित प्रदेश में तो दादर और नागर हवेली 2011 में दशकीय वृद्धि दर केंद्र शासित प्रदेश में अगर किसी में सबसे सबसे ज़्यादा रही तो वो कहाँ रही? दादर एवं नागर हवेली में पचपन दशमलव नौ प्रतिशत के साथ। वहीं न्यूनतम दशकीय वृद्धि की अगर हम बात करें तो लक्षद्वीप छः दशमलव तीन प्रतिशत के साथ दिखाई देती है। जनघनत्व अगर हम केंद्र शासित प्रदेशों में देखें तो वह दिल्ली में जनघनत्व सर्वाधिक है, यानी ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में कहाँ? दिल्ली में। वहीं अगर न्यूनतम की अगर हम बात करें तो न्यूनतम जनघनत्व एक वर्ग किलोमीटर में छियालीस, कहाँ पर छियालीस लोग निवास करते हैं, कहाँ पर भाई? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। वहीं लिंगानुपात की अगर हम बात कर लें तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश है भाई पुडुचेरी, जहां एक हज़ार सैंतीस महिलाएं प्रति एक हज़ार पुरुषों पर निवास करती हैं। वहीं अगर न्यूनतम की बात करें तो भाई न्यूनतम अगर लिंगानुपात है तो दमन दीव में है छः सौ अट्ठारह महिलाएं प्रति एक हज़ार पुरुषों पर। वहीं साक्षरता की बात कर ली जाए भाई तो लक्षद्वीप केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे साक्षर केंद्र शासित प्रदेश है, जहां इक्यानवे दशमलव आठ प्रतिशत जनसंख्या निवास शिक्षित है जो निवास कर रही है वहां पर। वहीं अगर न्यूनतम शैक्षिक दर की बात करें केंद्र शासित प्रदेशों में तो दादरा एवं नगर हवेली पचासी दशमलव दो प्रतिशत के साथ न्यूनतम केंद्र शासित साक्षरता के साथ न्यूनतम केंद्र शासित साक्षरता दर वाला केंद्र शासित प्रदेश है। तो आशा करता हूँ कि यहाँ तक आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो जो लोग अंत तक बने रहे भाई उनका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।